हेलो वाट्सअप गाइज मैं नेम इस विमध बादु थापा एंड टोड़े इन इस वीडियो भुविद्जी हो टू इंस्टॉल टैप स्क्रिप्ट एंड रन यूर बेरी फर्स्ट प्रोग्राम उन तैप स्क्रिप्ट इन हिंदी स्विडियो में देखेंगे कि टैप स्क्र प्रोग्राम देखेंगे टैप स्क्रिप्ट में तो चले गाइस शुरू करते हैं लेकिन सबसे पहले गाइस में आपको बाताना चाहूंगा कि अगर अभी तक आपने मेरी चैनल थापा टेक्निकल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज गाइस इसको सब्सक्राइब कर अपने मसीन पे node.js इंस्टाल करना पड़ेगा ठीक है node.js को आपको इंस्टाल करना पड़ेगा for that आपको क्या करना पड़ेगा यहां पर देख सकते हो मैंने यह लिंक ओपन किया हुआ हुआ है जहां पर हमारे पास करेंट वर्जन दिखा रहा है यह देखें डारेक्ट मे तो आप यहां पर देख सकते हैं जैसे मैंने होंपे क्लिक किया मेरे पास यह पेज ओपन हो जाता है यहां पर लिखा है LTS डाउनलोड फॉर विंडोस में विंडोस के लिए कर रहा हुआ है यहां पर क्या लिखा है 8.11.3 LTS मतलब लॉंग टर्म सपोर्ट और यहां पर कुछ मत करो करेंट पर मत जाओ लॉंग टर्म सपोर्ट पर जाओ ठीक है और यहां पर मैं आपको नीचे दे दूंगा तो आप अपने डाउनलोड पर जाना है इस तरह से पूझव लिख दीजिए तो सबसे पहला जो आता है ना नोड डॉट जिया यही मैं ने ओपन किया हुआ है आपको क्या करना है सिंपली वोंपे जाना है इस पर आपको राइट क्लिक नीचे पर क्लिक करोगे यहां पर देखिए अपने डाउनलोड पर जाहिए यहां पर मैंने नोड.js को उपन सर्च किया तो आप देख सकते मैंने बहुत बार उसको डाउनलोड करके रखा तो यहां पर देखिए मैंने जो इससे पहले डाउनलोड किया था भी कौन से दिखा रहा है 8.11.3 दिखा रहा है लॉंटर्म हो जाएगा ना तो वो कुछ इस्तरिके से फाइल में आ जाएगा ठीक है .msi तो बस आपको कुछ नहीं करना गया है सब इस पर simply क्या करना राइट क्लिक कीजिए और इस पर इंस्टॉल पर क्लिक कर दीजिए अब बस इतना ही करना आपको देखिए जैसे आप इंस्टॉल आपका इंस्टॉल हो जाएगा अब आपका इंस्टॉल हो जाएगा अब आपको क्या करना है अपने cmd पर जाना है cmd ओपन करना है इसका में क्या करता होगा इसकी में थोड़ी सी आपका पॉइंट बढ़ा जयता हूँ आपके लिए परफेक्ट रहेगा और यहां पर देखिए अब आपको कुछ लेना देना नहीं कहां क्या है आप डारेक्ली cmd पर जाहिए अभी आपने नोड.js अपना इंस्टॉल किया ना तो आपको लिखना है node-version तो आपको चेक करना है कि आपका इंस्टॉल हुआ भी है याँ तो अगर लिखे अगर आपको वर्जिन मिल गया मनलब आपको डाउनलोड हो चुका है तो यह अगर आपको तब भी कुछ डाउट होता है मैंने अंगुलर के पर सीरीज बनाए उसमें मैंने दिखा है सेकंड वीडियो पर करना है तो देखे गाइस मैं आपको बाता आता हुआ कि आप किस तरके से टाइप स्क्रिप्ट को इंस्टॉल कर सकते हो ठीक है एक बार जब आपने इसको नीचे देदूगा यहां पर दिखाए कि आपको किससे किसे इंस्टॉल करना आपको देखे अगर फॉर्ट वर्जन के लिए करना तो आपको देखे क्या लिखना है एन पी एम इस पेस इंस्टॉल और स्पेस डैस जी डिलोंग्स टू ग्लोबल और टाप आप डिलोंग्स इंस्टॉल कर दीजे एक बाद यह जैसे आपको इंस्टॉल हो जाता है तो जया सब हमें क्या करना है कि इसको वर्जन चेकर ना त्टिक है टाइप स्कुप्ट से नहीं हुरा तो शौर्य क्योंकि हमें उसका सोर्ट काट है टाइप स्कुप्ट देखे डा वर्जन दिखा रहा है वर्जन 2.9.2 इसका मलब यह कि हमने हमारा वर्जन क्रेट कर चुका है तो अब मैं दिखाता हूं कि आप कैसे पर वक करना है करें लिखता हूं यूटूब करके इस तरिके से मलब योटूब की स्वेलिंग बना लिया है अगर मैं लिखूंगा न तो मुझे इतना कुछ मिल रहा है उसके और और उसके अदर अगर जो नहीं करना था अब अब भी जो लेटेस में बनाया था वो था टाइप स्क्रिप्ट यूटूब बनाया था ठीक है टाइप स्क्रिप्ट यूटूब इस तरी किसे और गास में उसके अंदर जा चुका अगर आप देखोगे तो उसके अंदर कोई फोल्डर नहीं है अब मैंने क्या बना लिए टाइप स्क्रिप्ट यूटूब बना चुका हूं तो देखे काईस अब मुझे क्या करना अपने विजुल स्टूडियो कोड में जाऊंगा मैं और उसका भी लिंक में आपको नीचे दे लेता हूं देखिए मैंने आपको क्या करना है विजुल अब बिलिबंगे ऐसे हाटली कुस्तों भी 5-6 MB अब नहीं होता होगा साइथे डार्टल आप इस पर क्लिक कर दिजिए एक MB दो में पाता है नहीं कितना होता है यह तो आप बस इसको डाउनलोड कर लिजा ठीक है एक बास कीप करता हूं देखता हूं आप देख सकती 44 MB का है छोटा सा एक बार जैसे आप डाउनलोड करोगे यहां पर आपको क्या लिखना पड़ेगा विज्वल बस आप इस पर क्लिक की जागा है इस आपका विज्वल इस्टूडियो कोड ओपन हो जाएगा तो यह जो मैंने और इक बना इसको मैं कर देता हूं डिलिट ठीक है म मतलब मैंने जो cmd से फोल्डर बनाया तो अल्रेडी क्रियेट हो चुका है आपको बस उसको स्लेक्ट कर देना है अपने जैसे स्लेक्ट किया आपका यह आज चुका तो यह वेल्कम को आप डारेक्ली क्लोज कर दीजिए और राट यह देखिए आप उसके अंदर यहां पर यह देखे गाइस मेंने आपको इस्टार्टिंग में बात आया था कि यह कंपाइल टाइम एरर है मैंने सिब cons लिखा देखिए एरर हाई लाट हो चुका तो मैं च्रूल प्लस कर देता हूं और प्लस कर देता हूं ठीक है और इसको मैं यहां से क्या करता हूं गाइस एक ब वर्ल्ड भी लिख सकते हो लिकिन चलता है ठीक है यह जो मैंने अभी लिखा है मैंने बहले टाइप्स.ts ओपन के लिकिन मैंने प्ले जावास्क्रिप का कोड लिखा बस मैं आपको दिखारना चाहता हूं कि आप किस तर्केस अपने फाइल में इसको इंक्लूड कर सकते हू अपने command point पर आईए ठीक है जहां पर आपका वो है वहीं पर रही है और यहां पर आप DIR लिखोगे ना तो देखें now we have types.ts ठीक है अब हमें इसको क्या करना पड़ेगा इस compile करना पड़ेगा तो for that आपको लिखना है tsc typescript compiler और बस आपको आपका फाइल का नाम लिख देना है types.js ठीक है अब notice करो guys यहां पर जैसी आप लिखोगे ना तो देखें यहां पर मैं अभी क्या करता हूं इस पर क्लिक करता हूं तो आप देखो types.ts है मैंने आपको वीडियो में क्या बात आ देखना था types.ts ठीक है अब मैंने आपको बाता है कि जब हम इसको compile करते तो typescript का जो compiler है वो automatic transpile कर देता हमारी इस file को types.js के file में तो देखें गाइस आपने notice किया मैंने जैसे इसको compile किया हमारे application ने automatic I mean हमारे जो typescript compiler है automatic उसने types.js का folder बना लिया अब अगर इस पर मैं क्लिक करता हो था आप देखो के same है अगर आप कुछ ऐसा code function function लिखते है न तो typescript में अलग दिखता था क्यूंकि typescript में थोड़ा अलग है इसमें थोड़ा अलग है लेकिन अभी मैंने plain javascript code लिखा विच अब valid type script को ठीक है तो देखें हमने इतना लिखा अब इसको में index.html के एक में file बना लेता हूं और यहां पर head लिखूंगा ही न क्यूंकि मैं directly body लिखने वाला हूं यहां पर मुझे क्या लिखना होगा source ठीक है क्यूंकि source हमारा क्या है और देखें सभी तीनों एक ही folder के अंदर है तो आमें कुछ दिन की जौति नहीं आप simply लिख दीजे टाइप और यहां आप यहां पर टीएस मत लिखो क्यूंकि browser को समस्ता नहीं है टीएस इसलिए तो better word है ट्रांस फाइल कर दिया पर हमने उसको यहां पर इंक्लू कर दिया अब आप यह देखें कि आप कहां पर आपका यह folder ठीक है तो मैं क्या करता हूं गाईस कि यहां पर जाता हूं ठीक है मैं क्या करता हूं कि वह मैंने जो बनाया था f drive के अंदर यूटूब आप सॉरी टाइप स्कृट यूटूब ना देखें टाइप स्कृट यूटूब यहां पर देखें इंडेस दॉट एसलिए पर जैसी में क्लिक करूंगा तो सबसे पहले आ इंडे तोब आप फूंधे बार देखा Ich it review कुछ लिखा देखें याँ पर कुछ लिखा ने यह पर कुछ लिखा निहीं लेकिन जैसी अगर मैं यहां पर इंस्पेक्ट पर क्लिक करता हूं और कंसोल पर जाताु वाम कासाका कि हमारा पहला मारा प्रोगण्रार्ण हो चुका है देखे welcome to my channel देख इस तिर्गे से आपने देखा यह टाइप स्क्रिप्ट का वोड़ेज जो कि मैंने यह टाइप स्क्रिप्ट में लिखा था उसको जब कंपाइल किया तो types.js में उसको कंपाइल कर दिया उसको मैंने index.html में बस उसको मैंने इंक्लूट कर दिया तो इस सिर्के से जब मैंने इसको रन किया तो welcome to my channel हमारे कंसोल पर आचुका है तो गाइस इस सिर्के से आप अपना very first program को रन कर सकते अपने browser पर आयो गाइस आपको वीडियो पसंद है और आपको समझ गया कि आपकी सिर्के से node.js को इसको इसको रन करना है तो अगर आप इसको वीडियो पसंद है प्लीज मेरे चानल थापा टेक्निकल को सब्सक्राइब कीजिए अपने सारे दुस्तों के साथ इसको सेर कीजिए और वीडियो थोड़ी से भी पसंद आई ना गाइस इसको लाइक जरूर कीजिएगा और हाँ मैं आज दिन में आपसे देली दो वीडियो डाल एक तो टैप स्क्रीप रदूसरा प्रोग्रामिंग टीप अप दी दे उसको भी आप जरूर देखिए उससे आपने एक नॉलेज बेड़ेगा एक नाय ना एक टीप सिखने मिलेगा ठीक है और हाँ कुछ डावट कर दो आपसे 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 पने आपसे जापसे आपसे गक उना एक टीप